Arduino की इस क्लास में मैं आपको बताने वाला हूँ वेरिएबल। वेरिएबल क्या होता है और कैसे काम करता है, ये पूरा का पूरा आप इस वीडियो में जानेंगे। वैसे लास्ट प्रोग्राम की तरह, लास्ट वीडियो की तरह मैं इसमें फिर से सेटअप लिखता हूँ। सेटअप, सेटअप वो फंक्शन होता है जो कि मेन होता है, इसके बिना तो प्रोग्रामिंग और कंपाइलेशन पॉसिबल है ही नहीं। Void L double O P loop. देखिए यहाँ पे वेरिएबल की बात करें तो एक वैल्यू, एक वैल्यू है टेन, एक वैल्यू है टेन, इसको हम इंप्लीमेंट करें और चेंज करना चाहें तो टेन हमेशा टेन ही रहेगा। अगर हम इसे चाहें कि बदल दें तो हम कैसे बदलेंगे? यहाँ पे एक वेरिएबल बनाएंगे। वेरिएबल का बनाने का जो सिंटैक्स होता है, पहले हम क्या करते हैं, पहले हम वेरिएबल नेम लिखते हैं, वेरिएबल सॉरी पहले हम लिखते हैं data type, data type, data type, data type क्या होता है? ये प्री डिफाइंड टाइप्स होते हैं। इसके बाद वाले लेक्चर में आपको डेटा टाइप जरूर मिलेगा। मैं हूं DurgeshSir, मैं पढ़ा रहा हूं आपको Arduino की coading. आप Arduino पढ़ रहे हैं सी एम्बेडेड सी पे। पहले डेटा टाइप क्या लिखते हैं, वेरिएबल बनाने के लिए डेटा टाइप लिखते हैं। ये मैंने डेटा टाइप यहाँ पे आप देखेंगे तो लिख दिया है। इसके बाद से क्या लिखते हैं, तो वेरिएबल का नेम लिखते हैं, वेरिएबल नेम। ये लिख के हम सेमीकॉलन लगा देते हैं और वेरिएबल हमारे बन जाते हैं। जैसे कि example में मैं एक वेरिएबल बना रहा हूं, एक डेटा टाइप है इंटीजर। इंटीजर वो वो टाइप है जिसमें सिर्फ इंटीग्रल नंबर स्टोर होता है। इंटीग्रल यानी कि वो नंबर जिसमें दशमलव नहीं होते हैं, फ्रैक्शनल पार्ट नहीं होते हैं। तो मैंने यहाँ पे इंटीजर एक वेरिएबल बनाया जिसका नाम है वैर। वेरिएबल आप कुछ भी लिख सकते हैं। देखिए वेरिएबल में क्या होता है, मैं बता दूं कैसे कैसे वेरिएबल बनता है। वेरिएबल के आगे कभी भी नंबर नहीं लगता, वेरिएबल के आगे कभी भी नंबर नहीं लगता, वेरिएबल के आगे अंडरस्कोर छोड़ के कोई सिंबल नहीं लगता, उसके आगे कभी स्पेस नहीं लगता, उसके आगे कोई कॉमा वगैरह नहीं लगता। ये सारे रूल हैं। बाकी वेरिएबल मैं इतनी बार लिखूंगा कि आपको याद हो जाएगा कैसे बनता है। तो मैंने एक वेरिएबल लिया है वैर, और वैर में मैंने वैल्यू डाल दिया है दो हज़ार तेईस। दो हज़ार तेईस मैंने वेरिएबल में डाल दिया है, ये सिर्फ ट्वेंटी मैंने वेरिएबल में डाल दिया है। अब क्या करना है, मुझे इस वेरिएबल को प्रिंट कराना है। अब प्रिंट कहाँ होगा, तो मॉनिटर पे होगा। तो S E R I A L monitor को बताएंगे कि इतने बाउड बाउड रेट से सीरियल डॉट बिगन, बिगन से इतने बाउड रेट से तुम्हारे पास डेटा आएगा। तो मैंने यहाँ पे nine six zero zero, nine six zero zero baud rate, ये कॉमन है, ये हर एक डिवाइस के लिए इंप्लीमेंट हो जाता है। तो नाइन सिक्स जीरो जीरो मैंने बता दिया है कि मॉनिटर पे जाना है वैल्यू। अब क्या करना है आगे आपको, तो यहाँ पे लिखना है C R I A L serial dot print, serial dot print. क्या प्रिंट कराना है आपको, तो आपको प्रिंट कराना है वैल्यू। क्या वैल्यू प्रिंट कराना है, तो वैर की वैल्यू, वैर में जो भी स्टोर हो उसे प्रिंट कर दो। अब हम इस प्रोग्राम को कंपाइल कराएंगे तो यहाँ पे जो वैर में स्टोर है वो प्रिंट हो जाएगा। तो यहाँ पे अब हम क्या करते हैं, प्रिंट कहाँ दिखाई देगा, तो प्रिंट दिखाई देगा सीरियल मॉनिटर पे। तो हम टूल में जाएंगे और सीरियल मॉनिटर यहाँ पे ले लेंगे। ये सीरियल मॉनिटर हमारे सामने आ गया है। अब प्रोग्राम को रन कराते हैं। तो यहाँ पे रन कराएंगे तो आपको वैल्यू मिल जाएगी। ये देखिए अपलोड हो रहा है, Arduino लगा हुआ है यहाँ पे, आप भी Arduino लगाएं। यहाँ पे 10 और 20 जो वैल्यू हमने दिया हुआ है 20 10 पहले के ही प्रोग्राम को वो स्टोर किया हुआ है, तो वो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है। ये प्रोग्राम जो है हम देखेंगे C L R S C R, देखते हैं, चेक कर रहे हैं ये चल रहा है कि नहीं, क्योंकि ये क्लियर करता है, जस्ट चेकिंग, नहीं चलेगा कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि ये सी का कोड है। मुझे लगा सी का कोड यहाँ पे चल जाएगा क्योंकि ये एम्बेडेड सी है। तो मैं बताऊंगा आगे स्क्रीन को कैसे क्लियर करेंगे। फिलहाल वेरिएबल को कंटिन्यू करते हैं। तो यहाँ पे वेरिएबल मैंने प्रिंट करा लिया है। अब वेरिएबल का मतलब होता है जो वेरी हो जाए, जिसकी वैल्यू चेंज हो जाए। Var equals to var plus two, यानी वेरिएबल में यहाँ पे वेर में वैल्यू कितनी है तो 20 है। यहाँ देखेंगे तो आपने मैंने 20 दिया हुआ है। अब मैंने 20 प्लस टू किया है और वही वेर में इनिशियलाइज कर दिया है, यानी यहाँ पे अगर मैं फिर से इसको प्रिंट कराऊं तो ये 22 आएगा। S C R I A L serial dot print, serial dot print what print, तो वेर को प्रिंट कर दो। यहाँ पे मैंने मैसेज दिया और यहाँ पे मैंने इसे प्रिंट करा दिया। अब देखेंगे इसे रन कराएंगे, एक प्रॉब्लम आ रही है, कह रहा है कहीं सेमी कॉलन मिस है। यहाँ पे देखिए सेमी कॉलन नहीं लगाएंगे तो लाइन टर्मिनेट नहीं होगी, जिसके कारण लाइन में प्रॉब्लम आएगी, चलेगी नहीं, कंपाइलेशन नहीं होगा, वेरीफाई नहीं होगा। यहाँ पे आते हैं और फिर अगेन इसे रन कराते हैं। देखिए रन हो गया है, डन कंपाइलेशन रन हो गया है। और सीरियल मॉनिटर में चल के देखते हैं वेर की वैल्यू 20 के बाद क्या होती है। तो यहाँ पे आएंगे तो 20 के बाद वेर की वैल्यू आप देख रहे हैं यहाँ पे 20 था, अब वेर जो है ऐड होके 22 हो गया है। अगर आप चाहते हैं मैसेज प्रिंट कराना तो यहाँ पे आप मैसेज भी प्रिंट करा सकते हैं, S C R I A L serial dot P R I N T print, और यहाँ पे लिखें आप आ, जो भी लिखना हो, V A L U E value of, value of variable, variable, what variable का नेम क्या है, वेर है। वेर क्या है, इक्वल इक्वल्स टू, मैंने एक सिंबल ऐसे ही लगा दिया है और आप यहाँ पे सेमी कॉलन लगाएंगे, ये टर्मिनेट करेंगे। ध्यान रहे ये जो वैल्यू मैंने लिखा है ये मैंने खुद के मन से लिखा है, इसमें आप वैल्यू प्रिंट हो रहा है, वैल्यू जा रहा है, डबल कोट में आप कुछ भी लिख देंगे वो मैसेज बन जाएगा। कंपाइलेशन कराते हैं और इसको रन कराते हैं, देखते हैं ये क्या आउटपुट दे रहा है। यहाँ पे स्केच कंपाइलिंग, स्केच अपलोडिंग, यहाँ पे अपलोड हो रहा है और यहाँ पे आप देखेंगे तो ये मैसेज आपका आ रहा है, वैल्यू ऑफ द वेरिएबल 22। तो ये था हमारा वेरिएबल का पूरा का पूरा प्रोग्राम। बने रहें हमारे साथ और देखते रहें, सब्सक्राइब जरूर करें, शेयर जरूर करें। वेरिएबल के बारे में अगर पूछना हो तो जरूर कमेंट में पूछें। मैं हूं DurgeshMishra, thanks for watching, bye.